श्वेता, मुंबई कभी थमती नहीं ये कहा जाता है, लेकिन आज ना सिर्फ मुंबई थमी बल्कि एक और जज्बा मुंबई ने दिखा दिया है कि आने वाले वक्त में अगर रुकना पड़ता है तो हम रुकेंगे बेहतरी के लिए।
जाहिर सी बात है अक्षय, जिस तरह से भागती हुई दौड़ती हुई मुंबई आज कहीं थम सी गई थी, क्योंकि जिस तरह से आंदोलन हो या प्रदर्शन हो बड़े तौर पर मुंबई ने जो है वो दिखाया है, लेकिन आज जो शांति यहाँ पर देखने को मिली है वो तारीफ काबिल है।
हम्म।
हालांकि बता दें कि मुंबई में चप्पे चप्पे पर जो लोग हैं वो आज जो दिख रहे थे वो सबसे ज़्यादा पुलिसकर्मी दिख रहे थे और सरकारी दफ्तरों में काम करने वाले कर्मचारी। लेकिन लिहाजा अब देखेंगे तस्वीर ये बिल्डिंग की है, क्योंकि पंद्रह मिनट तक लगातार इन लोगों ने तालियां बजाई और आज अब ये घर में चले गए। लेकिन आपको ये भी बता दें कि एनसीपी अध्यक्ष शरद पवार ने भी तालियां बजाकर जो है वो प्रोत्साहन दिया है लोगों को, उन कर्मवीरों को जो सबसे ज्यादा 24 घंटों तक मुस्तैद थे। और हालांकि महाराष्ट्र सरकार ने ये एक नया कदम उठाया है कि लॉकडाउन जो है वो पूरा महाराष्ट्र होगा, सिर्फ 24 घंटे के लिए नहीं, लेकिन अगले 31 मार्च तक जो है वो पूरी तरह से धारा 144 लागू की जाएगी।
हम्म।
लेकिन इन कर्मवीरों के लिए सबसे बड़ा जो है वो एक तोहफा कह सकते हैं कि जो अस्पतालों में जो डॉक्टर मौजूद थे, जिन्होंने ये देखा नहीं कि हमारे घर में कौन है, हमारे आसपास में कौन संबंधी है, लेकिन उन्होंने सिर्फ इतना देखा कि जो मरीज आ रहे हैं उन्हें किस तरह से जो है वो सुविधा दी जाएगी, सौहार्दपूर्ण तरीके से उनका इलाज कैसे कराया जाएगा। क्योंकि आंकड़ा देखा जाए तो महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा आंकड़ा है, सबसे बड़ा आंकड़ा है, और इसी से निजात पाने के लिए सरकार, पुलिस प्रशासन, मीडिया कर्मी हो या तमाम जो है।
बिल्कुल, और इसी आंकड़े को कम करने की दिशा में यह अहम फैसला लिया गया है। अब बल मिलेगा सरकार को, बल इस बात का मिलेगा कि भाई अगर लॉकडाउन को आगे बढ़ाना पड़ता है तो हाँ जनता साथ है आपके।